Hello everyone, welcome back to my channel, IRCC is on strike, yes, आपने बिल्कुल ठीक सुना, IRCC is on strike, अगर आपने भी वीजा अपलाई किया हुआ है, क्यानडा आने के लिए, अगर आपके मन में भी बहुत सारे कोशन है कि इस ट्राइक में अच्छली हो क्या रहा है, क्यों ये स्ट्राइक हुई है, क्यानडा की जो फ पहले हुई थी, बट वो इतने बड़े लेवल पे नहीं थी, कैनडा में ये है, गवर्मेंट वर्कर्स की, गवर्मेंट डिपार्टमेंट की सबसे बड़ी स्ट्राइक, एक लाग से जादा इंपलॉईज इसमें इन्वार्ड हैं, और बहुत इंपॉर्डन बात ये है, ज हमने कंसल्टिन को दे रखी है, एजन्स को दे रखी है, उन पे क्या असर होने वाला है, सब कुछ बताऊंगी इस वीडियो में, ये जो स्ट्राइक है, जितने भी गवर्मेंट डिपार्टमेंट हैं, कैनडा इमिग्रेशन, इमिग्रेशन रिफ्यूजी, सिटिजन्शिप कैनडा सारे डिपार्टमेंट आपके बंद हो रखे हैं, स्ट्राइक पे हैं, कोई भी लोकेशन कैनडा में काम नहीं कर रही है, फेडरल वर्कर आर ओन स्ट्राइक, क्यों, रीजन क्या है, वो लोग चाहते हैं कि उनकी सैलरी में रेज आए, उनकी सैलरी बढ़ाई जाए, और उनको भी वर्क फ्रम होम का आप्शन मिले है, जो की एक बहुत ही वैलिड मांग है, क्यों वो चाहते हैं कि उनकी सालरी में रेज हाए, अब आप देखोगे, ऐसी बड़ी स्ट्राइक पहले कभी कैनडा में नहीं हुई है, हाँ, कभी नहीं हुई है, इतने सारे इंप् गवर्मेंट ने बहुत सारा फंड रिलीज किया, just to help everyone, whoever needs the money at that crucial period of time, वापस उन फंड को कलेक्ट करने के लिए, इंफलेशन आ गया है, क्यानडा में, सब कुछ महंगा हो गया है, छोटी से छोटी एक हरी मिर्च से लेके, बड़े से बड़ा घर भी महंगा हो चुका है, ख अब ये बात यहाँ पर समझने वाली है कि actually में government की और government workers की लड़ाई में फसा कौन आम आदमी, तो जितने भी जो government departments हैं, वो जुड़े हुए है PSAC से, मतलब कि Public Services Alliance of Canada, Treasury Board है Canada का, वो बहुत जादा try कर रहे हैं कि वो PSAC से इसी तरह से negotiate करे, उनकी मांगे, वो पूरी करने की try कर रहे हैं ताकि वो लोग भी happily strike को खतम करके वापस अपने काम पे पहुंचाएं और सारी services दुबारा ते शुरू हो जाए जल्द से जल्द, of course, Canadian government भी ये afford नहीं कर सकती कि बहुत जादा समय तक, बहुत जादा time तक, एक लाग से जादा employees उनके strike पे बैठे हैं, अब यह की file लगाई है, stamp के लिए passport भीजा है, या फिर आपने citizenship के stamp के लिए passport भीजा है, कोई भी reason है, अगर आप Canada में हैं, तो आपके process में delay आएगा, yes, आपके process में delay आएगा, हमें नहीं पता ये strike कितने time तक चलने वाली है, already one week हो चुका है, अभी तक कुछ नहीं हुआ है, इसमें कोई resolve होने की कोई news नहीं आई है, update नहीं आया है, तो पुराने cases में ये भी देखा गया है, कि जो पुरानी दो strike हुई थी बहुत साल पहले, एक जो strike थी, वो 100 days तक चली थी, और जो दूसरी strike थी, वो भी काफी दिन तक चली थी, 42 से 45 days तक, तो अब ही, ये strike कितना time चलने वाली है, हमें नहीं पता है, 6 मेने भी लग सकते हैं, एक साल भी लग सकता है, एक दिन में भी खतम हो सकती है, तो keep your fingers crossed, तो अगर आपने visa डाला है, आप Canada में है, तो दीले आ सकता है, लेकिन एक ये अच्छी बात भी है, कि अगर आपने visa apply अभी तक नहीं किया है, और आप सोच रहे थे कि visa apply करें या नहीं करें, तो मैं आपको बताने जा रहे हूँ, please अभी visa apply कर दो, क्यों अगर आपने visa apply अभी कर दिया, जो भी आपने extension डालना है, student visa या जो भी, आप अगर अभी apply करेंगे, तो implied status आपको मिलेगा, जिसकी वज़े से आपको Canada में रहने का permit मिल जाएगा कि आपने visa apply already कर दिया है, तो अभी आप Canada नहीं छोड सकते हो, क्योंकि आपने application डाली हुई है, तो अगर delay आता है, तो उससे आपको फाइदा होगा कि आप जादा समय तक Canada में रुख सकते हैं, without any work permit और extension और whatever, अगर आप visa डालने की सोच रहे हैं, तो ये सही time है, वीजा apply कर दिये, और जब तक आपका visa अगर process delay होता है, तो आपको Canada में रहने का मौका मिलेगा, दूसरी बात, अगर आप बाहर से apply करने की सोच रहे हैं, क्या होगा, दो चीज़े हैं, एक तो कि आपने अगर visa डाला, तो क्योंकि आपका visa जब डलेगा, आप imagine करें, अगर पहले दो लोग खड़े होते हैं, फिर आप खोड़ा वेट करते हैं, चार लोग हो जाते हैं, फिर दस लोग हो जाते हैं, फिर बीस लोग हो जाते हैं, ऐसे सिर करके line लंबी होती जाती है, तो जब आप जितना देर से जाएंगे, उतनी लंबी line आपको उतना वेट करना प और भी जादा डीले हो सकता है क्योंकि बहुत सारे बाकी के लोग जो फाइल अपनी डाल देंगे तो आपको उनके प्रोसेस होने का वेट करना पड़ेगा और उसके बाद आपका नंबर आएगा तो जितनी जल्दी आप अंदर अपना नंबर लगा दें उतना chances हैं कि आपका वीजा पहले आएगा एक चीज यह दूसरी चीज यह कि अभी बैकलॉग का एक फाइदा ये भी है जब पैंडमिक आया था और बैकलॉग हो गया था फाइल्स का इमिग्रेशन दिपार्टमेंट ने क्या किया फटा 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 फट सारे बैकलॉग को क्लियर करने के लिए बहुत सी जो वीक फाइल्स थी उनका भी वीजा अप्रूफ कर दिया मैं कोई ग्यारंटी नहीं दे रही हूँ लेकिन ये चांसे हैं कि ऐसा होगा कि जब बैकलॉग हो जाएगा बहुत सारी वीजा अप्लिकेशन तो उनको क्लियर करने के लिए फटा फट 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 जो इमिग्रेशन सर्विसेज हैं वीजा देना शुरू करेंगी तो वी चीज का अपने एक advantage है वो एक disadvantage है तो इसलिए just hope for the best लेकिन smartly काम करना है तो अगर आप Canada से बाहर हैं अगर आप student visa apply करने जा रहे हैं या फिर कोई भी visa apply करने जा रहे हैं make sure कि आपकी strong file है अपका case strong है और जल्दी से visa लगा दीजिए ताकि आप line में पहले अंदर चले तो आपका file उपर उनको दिखे और आपको visa जल्दी मिले अगर आप end में खड़े हैं बचास हजार लोगों के बाद तो आपको उनका clear होने का wait करना पड़ेगा simple understanding है चीक है तो Canada से बाहर जो Canadian immigration की services available है डेली में दुबई में होंकोंग में बाकी सारी जगाओं में भी वो अ work visa, tourist visa, study visa, spouse visa, whatever वो visa आप उसमें डालिये लेकिन वहां पे डालने के बाद जब वहां का process खतम होने के बाद जब Canada immigration के पास आएगा तो Canada immigration services के पास आने के बाद वो यहां पे थोड़ा अटकेगा यहां पे थोड़ा time लगेगा क्योंकि यहां पे immigration department भी काम नहीं कर रहा है त आप at least try करिये कि आपका जो Q में number है वो जितना उपर आ सके उतनी जल्दी आप visa apply करें हाला कि जो government employees यह कह रहे हैं कि हमें आम आदमी को disturb करना या उनको तंग करना हमारा कोई यह मकसद नहीं है हम बस अपनी request पूरी करवाना चाहते हैं government से लेकिन आप देखिए at the end suffer कौन क के हैं अगर हमें जल्दी कहीं travel करना है या फिर कोई भी ऐसा issue है तो उसकी वज़े से यह situation हमें मुश्किल में डाल रही है तो I hope कि जल्द से जल्द यह जो strike है खतम हो जाए actually मैं government भी नहीं चाह रही है कि यह strike जादा लंबी चले जितना लंबा चलेगा उतना जादा workload employees के उपर आने वाला है घचपच होने वाली है बाद में लेकिन जो PSAC है उनके पास खुद का अपना बहुत fund है तो उनको कोई tension नहीं है जितनी लंबी चले strike बिल्कुल safe and secure है तो उनको कोई हडबर नहीं है कि वो जल्दी से strike खतम करें वो अपना time ले रहे हैं और अपनी मांग आता है तो मैं आपको इस चैनल पर ज़रूर दूँगी Canada से related news, latest updates, जो भी information मेरे पास है मैं आपको देने वाली हूँ इस चैनल पर तो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें and stay tuned और अगर आपने मेरी IELTS की वीडियो अभी त और informative वीडियो आने वाली है